प्यारे बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। इस क्लास में हम लोग देखेंगे राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2023 के लिए मॉडल प्रश्न पत्र ये विज्ञान का है और ये प्रश्न पत्र आपका college of teacher education Lucknow द्वारा तैयार किया गया है। इसका हम हल आपको बताया दे रहे हैं। तो ये प्रश्न पत्र आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है और अनुभवी लोगों के द्वारा बनाया गया है, तो सभी लोग इसके ज़रिए सारे क्वेश्चंस जो है आपको सॉल्व करना है और कितने क्वेश्चन आपने सॉल्व किए हैं, क्या आपकी तैयारी है, कितने सही हुए हैं, ये सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है कि फैरड किसका मानक मात्रक है, यानी फैरड जो है किसका मात्रक होता है। तो आपका इसमें राइट आंसर होगा कौन सा होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। इसमें जो राइट राइट आंसर है आपका सी, धारिता का मात्रक होता है फैरड। डी दूसरा नंबर प्रश्न दिया गया है कि दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है किससे, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, लैक्टोमीटर या थर्मामीटर। तो इसमें सी ऑप्शन सही है, लैक्टोमीटर के द्वारा दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है। तीन नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि वायुमंडल दबाव मान मापने के लिए, यानी वायुमंडलीय दबाव मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है lactometer, B barometer, C thermometer और डी आपका मल्टीमीटर। तो आपका तीसरे नंबर का जो राइट आंसर होता है बैरोमीटर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चार नंबर प्रश्न दिया गया अल्फ्रेड नोबेल ने किस चीज़ का आविष्कार किया था, Compass, dynamite, penicillin, light bulb. तो किस चीज़ का आविष्कार किया गया था, तो वो आपका चार नंबर का राइट प्रश्न होगा, आंसर होगा आपका सी, डायनामाइट। अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। पाँच नंबर प्रश्न दिया गया है कि न्यूटन का प्रथम गति नियम संकल्पना देता है। तो पाँच नंबर का राइट आंसर क्या होगा आपका, जड़त्व, डी आपका राइट आंसर होगा। छः नंबर प्रश्न दिया गया है कि विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, तो विश्व जनसंख्या दिवस आपका मनाया जाता है कितनी तारीख को, ये बताना है। ए है इकतीस मई, बी पाँच जून, ग्यारह जुलाई, तेरह अक्टूबर। तो इसमें राइट आंसर आपका होगा सी, ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। सात नंबर प्रश्न दिया गया है कि घड़ी की रिंग में भंडारित ऊर्जा कौन सी है। घड़ी जो होती है, जो आपकी टिक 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 करते हुए जो है चलती है, उसमें कौन सी ऊर्जा भंडारित होती है जिससे वो टिक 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 कर कर चलती है, तो उसमें आपकी होती है स्थितिज ऊर्जा, बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो इसमें राइट आंसर आपका होगा बी वाला, बैटरी। बैटरी जो होती है, बैटरी में क्या होता है, रासायनिक ऊर्जा भरी होती है और वो आपका विद्युत ऊर्जा में जो है परिवर्तित कर देती है।
आठ नंबर प्रश्न के बाद नौ नंबर प्रश्न पर चलते हैं। तो इसमें लिखा है कि एक सुई जल के पृष्ठ पर किसके कारण प्लवन करती है, अर्थात तैरती है। सुई होती है जो जल के पृष्ठ तनाव के कारण, पृष्ठ तनाव के द्वारा, सी ऑप्शन इसमें राइट होगा। पृष्ठ तनाव के कारण जो है प्लवन करती है, तो इसमें आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न दिया गया है, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण होता है? तो इसका भी राइट आंसर होगा आपका पृष्ठ तनाव, बी वाला राइट होगा। ग्यारह नंबर प्रश्न दिया गया है, मानव शरीर का औसतन तापमान कितना होता है? तो मानव शरीर का औसतन तापमान सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है, डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगर डिग्री फ़ारेनहाइट देता तो आपका सत्तानवे पॉइंट होता कुछ, सत्तानवे पॉइंट सिक्स। और बारह नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि ऊर्जा सूर्य से पृथ्वी की ओर किस प्रकार यात्रा करती है? तो ये ध्यान रखना है आपका कि जो ऊर्जा होती है, जो सूर्य से ऊर्जा आती है वो आपकी विकिरण के द्वारा जो है यात्रा करती है, तो सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, डेसिबल क्या है? एक संगीत वाद्य है, भोर की तरंग दैर्ध्य है, या संगीतकार हैं, या ध्वनि की स्तर की माप करता है। तो डेसिबल एक मात्रक होता है ध्वनि तरंग, ध्वनि मापने का जो है क्या है, एक माध्यम है, तरीका है डेसिबल। डी इसमें राइट हो जाएगा। चौदह नंबर पर दिया गया है, वाहन चालन हेतु पार्श्व दृश्य दर्पण होता है, यानी जब वाहन के वाहन यानी गाड़ियों में जो आपका लगता है लेंस या दर्पण, तो वो कौन सा होता है? तो वो आपका राइट आंसर कौन सा है, ये सभी लोग कमेंट करेंगे। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा चौदह नंबर प्रश्न में उत्तल दर्पण, जो वाहन में प्रयुक्त होता है, वाहनों में जो शीशा लगता है वो आपका उत्तल दर्पण होता है। पंद्रह नंबर प्रश्न दिया गया है कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति की दृष्टि सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आपको इसमें बी वाला आंसर टिक कर देना है, अवतल लेंस होता है। कौन सा होता है? अवतल लेंस। इसमें एक आप सूत्र याद कर सकते हो, दाउनिया, दाउनिया आ, तो इससे आप याद कर सकते हो, दा मीन्स दूरदृष्टि दोष और आ से दा ऊ से उत्तल लेंस, और नी अगर जो आए मतलब निकट दृष्टि दोष हो जाए तो आ से अवतल लेंस। तो ये आप याद कर सकते हो दा ऊ निया, दा मतलब दूरदृष्टि दोष और ऊ मतलब उत्तल लेंस। अगर दूरदृष्टि दोष है तो उत्तल लेंस, अगर नी से निकट दृष्टि दोष और आ से अवतल लेंस, तो अगर जो नी लिखा है तो अवतल लेंस, यानी निकट दृष्टि दोष तो अवतल लेंस। तो ये आप यहाँ से जो है अच्छे से समझ पाएंगे और ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। सोलह नंबर प्रश्न दिया गया है, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं, दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है?
तो दाढ़ी बनाने में प्रयुक्त आपका दर्पण कौन सा है? तो इसमें आपका ए ऑप्शन राइट होगा, अवतल दर्पण। सत्रह नंबर प्रश्न दिया गया है, दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं कौन सा? तो हमने बताया दा उ निया, तो दा मीन्स दूरदृष्टि दोष और नी मीन्स दा उ, तो उत्तल लेंस है ना, कौन सा लेंस हो जाएगा? उत्तल लेंस। तो आपका सी आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट किस तत्व का बना होता है? तो बिजली के बल्ब में फिलामेंट आपका टंगस्टन धातु का बनता है, इसमें डी ऑप्शन राइट होगा। उन्नीस नंबर प्रश्न दिया गया है कि न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने। किसने की थी? चैडविक ने। तो इसको भी आप याद कर सकते हो, ईट पर नाच, ईट पर नाच। तो इससे आपको देखो क्या जानकारी हो जाएगी, आप अच्छे से समझ पाएंगे। ईट पर नाच, ई से इलेक्ट्रॉन, टा से टॉमसन और पा से परमाणु और रा से रदरफोर्ड। तो ईट पर, ई से इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन ने की थी और पा, पा से परमाणु की जो खोज है वो रदरफोर्ड ने की थी, रा से, और नाच, ना से न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। तो इससे आप जानकारी लगा सकते हो, अच्छे से गलत नहीं होगा प्रश्न आपका। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो भैया चैडविक ने की थी, सी वाला राइट होगा। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो सबसे निकट ग्रह आपका बुध होगा, ए वाला राइट होगा। इक्कीस नंबर प्रश्न दिया गया है, वैद्युत संयोजक बंध उपस्थित होता है किसमें? तो उपर्युक्त सभी में, साधारण लवण, जल और चीनी दो तीनों में जो है ये वैद्युत संयोजक बंध उपस्थित होता है। बाईस नंबर प्रश्न दिया गया, रेडियो सक्रियता का आविष्कार किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर आपका हेनरी बेकरेल होगा, सी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न आपका दिया गया, सोडियम को आमतौर पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ में रखा जाता है? सोडियम को आमतौर पर निम्नलिखित में से किस पदार्थ में रखा जाता है? तो डी वाला सही होगा, केरोसिन में रखा जाता है। चौबीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया, बिजली के बल्ब में क्या भरा होता है? तो बिजली के बल्ब में आपका भरा होता है भैया आर्गन गैस, सी वाला आपका राइट हो जाएगा, सी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। पच्चीस नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्न में से कीटभक्षी पौधा कौन सा है? तो ए नागफनी, बी ड्रोसेरा और सी डहेलिया और डी आपका आर्किड। तो आपका बी ऑप्शन सही होगा, डोरेस, ड्रोसेरा आपका जो है कीटभक्षी पौधा होता है। छब्बीस नंबर पर दिया गया, हीरा निम्नलिखित का सरल रूप है, तो कौन सा? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, मरकरी और कार्बन। तो हीरा जो होता है कार्बन का रूप होता है, कार्बन का अपरूप होता है। सत्ताईस नंबर प्रश्न आपका दिया गया कि मेथेन के रूप में जाना जाता है, मेथेन को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसमें आपका राइट आंसर कौन सा होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। ये है लॉकिंग गैस, या लॉफिंग गैस होना चाहिए था यहाँ। और B tear gas, C marsh gas और डी ऑप्शन है नॉन ग्रीन हाउस गैस। तो कौन सी आ, किसके नाम से जाना जाता है? तो आपको जो मेथेन है वो मार्श गैस के नाम से भी जानी जाती है, तो सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका दिया है काला सोना। काला सोना आपका कोयलो कोयला को कहा जाता है। काला सोना किसको कहते हैं? कोयला को कहते हैं। उनतीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया है अग्निशमन के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो अग्निशमन के लिए हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का गैस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग करते हैं। सी ऑप्शन राइट होगा। तीस नंबर प्रश्न दिया गया है कौन सा वायु प्रदूषक नहीं है? तो इसमें आपका डी सही होगा, नाइट्रस ऑक्साइड। इकतीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया है ग्रीन हाउस गैस के लिए मुख्यतः जिम्मेदार वायुमंडलीय गैस नहीं है। तो कौन सी गैस नहीं है जो ग्रीन हाउस गैस के लिए मुख्यतः जिम्मेदार नहीं है? तो वो आपकी कौन सी है? वो राइट आंसर आपको लगाना है। तो इसमें जो आपका क्वेश्चन दिया गया थोड़ा सा गड़बड़ है। गड़बड़ ये है कि इसमें आपका दिया गया है ग्रीन हाउस गैस के लिए मुख्यतः जिम्मेदार वायुमंडलीय गैस नहीं है, तो इसमें नहीं नहीं होगा, है होगा। कौन सी गैस है? तो इसमें क्या डी ऑप्शन सही हो जाएगा, नाइट्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये ग्रीन हाउस गैस को, ग्रीन हाउस गैस जो है होती है, green green house gas house जो है होती है ये वाली, तो डी आपका इसमें सही हो जाएगा। और ओजोन गैस और नाइट्रोजन गैस और सी है ऑक्सीजन गैस, ये सारी क्या है, इनसे ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं बढ़ता है और इससे आपका होता है तो डी वाला ऑप्शन ऑप्शन जो है वो राइट होगा। रेफ्रिजरेशन में प्रशीतक के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो अमोनिया डी आपका सही हो जाएगा। और धोने का सोडा कौन सा है? तो N I two C O three H ten H two होता है। और चौंतीस नंबर प्रश्न आपका दिया है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र कौन सा है? तो ये आपका बी सही होगा, two C A S O four into S two O. और नीला थोथा इसको क्या कहते हैं? कार्पल सल्फेट होता है, ए वाला ऑप्शन आपका राइट होगा। तो ये वाला जो है प्रश्न पत्र आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करें, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर दें एक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।